हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है gk Ocean यूट्यूब चैनल पर। आज हम भारतीय संविधान के पार्ट वन के वीडियो में राष्ट्रपति के बारे में चर्चा करेंगे, क्योंकि यहाँ से परीक्षाओं में अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो बिना टाइम को वेस्ट किए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। संघीय कार्यपालिका अनुच्छेद बावन से अठहत्तर। भारतीय संविधान के भाग पाँच के अनुच्छेद बावन से अठहत्तर में संघ की कार्यपालिका के बारे में वर्णन किया गया है। संघ की कार्यपालिका में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिमंडल तथा महान्यायवादी शामिल हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो अनुच्छेद बावन से अठहत्तर तक राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिमंडल तथा महान्यायवादी के बारे में चर्चा की गई है। आगे देखते हैं और शुरू करते हैं राष्ट्रपति। राष्ट्रपति अनुच्छेद बावन, संविधान के अनुच्छेद बावन कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद बावन में राष्ट्रपति के पद का प्रावधान किया गया है। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा कि अनुच्छेद बावन में किस पद का प्रावधान किया गया है, तो राष्ट्रपति के पद का प्रावधान किया गया है। राष्ट्रपति भारत का राज्य प्रमुख होता है, वह भारत का प्रथम नागरिक होता है, वह भारत का सर्वोच्च कमांडर होता है। सर्वोच्च कमांडर से तात्पर्य यह है कि वह जल, थल व वायुसेना का प्रमुख अध्यक्ष होता है या प्रमुख कमांडर होता है या सबसे ऊंचा कमांडर होता है। साथ ही साथ देखेंगे कि संघ की कार्यपालिका की शक्ति जो होती है वो राष्ट्रपति में निहित होती है और यह जो प्रावधान किया गया है वो अनुच्छेद तिरपन में किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से कि संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है, तो इसका सीधा आंसर होता है राष्ट्रपति में। और यह किस अनुच्छेद में वर्णित है, तो अनुच्छेद तिरपन में वर्णित है। इसी में हम एक फैक्ट को और ऐड करेंगे कि जो भारत का प्रथम नागरिक होता है वह होता है हमारा राष्ट्रपति। साथ ही साथ भारत की प्रथम महिला नागरिक जो होती है वह राष्ट्रपति की पत्नी होती है। आगे देखते हैं, राष्ट्रपति पद के लिए कुछ योग्यताएं निर्धारित की गई हैं। वह योग्यताएं अनुच्छेद अट्ठावन में दी गई हैं। पहली है भारत का नागरिक होना चाहिए। यदि किसी भी व्यक्ति को भारत के राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना है तो वह भारत का नागरिक होना आवश्यक है तथा उसकी आयु कम से कम पैंतीस वर्ण वर्ष होनी चाहिए या पैंतीस वर्ष की आयु वो पूर्ण कर चुका हो। यहाँ पे एक फैक्ट ऐड करेंगे कि अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रपति बनने के लिए मैक्सिमम आयु कितनी होनी चाहिए, अधिकतम आयु सीमा क्या होगी या क्या निर्धारित की गई है, तो इसकी जो अधिकतम आयु सीमा होती है वह कुछ भी निर्धारित नहीं है। कितनी भी एज का हो सकता है, आप सौ साल के हो जाइए, डेढ़ सौ साल के हो जाइए, एक सौ दस साल के हो जाइए, बस जिंदा होने चाहिए, आप चुनाव लड़ सकते हैं, लेकिन पैंतीस वर्ष से कम की आयु नहीं होनी चाहिए। तीसरा देखते हैं कि लोकसभा का सदस्य चुने जाने की योग्यता होनी चाहिए, लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। लाभ के पद से तात्पर्य यह है कि वह किसी भी सरकारी नौकरी में नहीं होना चाहिए।
या फिर ऐसे कहें कि वह किसी भी ऐसी कंपनी में नहीं होना चाहिए जिसमें भारत सरकार का 25% से ऊपर का शेयर हो और वह व्यक्ति उस कंपनी में मैनेजर या उससे ऊपर की पोस्ट पे कार्यरत हो, तो वह भी लाभ का पद गिना जाएगा। यहाँ पे और देखते हैं, नोट में दिया हुआ है कि एक वर्तमान राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या किसी भी राज्य का राज्यपाल और संघ तथा राज्य मंत्री का पद लाभ का पद नहीं माना जाता है। लास्ट देखते हैं, पागल व दिवालिया नहीं होना चाहिए। वो पागल नहीं होना चाहिए तथा दिवालिया नहीं होना चाहिए। दिवालिया क्या होता है? दिवालिया वो होता है जैसे किसी ने बैंक से लोन ले लिया और वह उसे नहीं चुका पाया तो बैंक उसे दिवालिया घोषित करवा देती है। और किसी भी व्यक्ति को दिवालिया घोषित करता कौन है? तो किसी व्यक्ति को अगर दिवालिया घोषित करना है तो जहाँ का व्यक्ति है उस जिले का जो जिला अदालत होता है या जिला न्यायालय होता है वह उसे दिवालिया घोषित करता है। जिला अदालत को यह अधिकार है कि किसी भी व्यक्ति को वह दिवालिया घोषित कर सकती है यदि वह बैंक द्वारा या लोन नहीं चुकाया जा सका है या बैंक का जो उसने लोन लिया है वह नहीं चुका पाया है, तो वह जिला न्यायालय उसे दिवालिया घोषित करता है। अगला देखते हैं कि इसके नामांकन पत्र पर 50 प्रस्तावक व 50 अनुमोदक के हस्ताक्षर होने चाहिए और जमानत राशि के तौर पर उसको पंद्रह हज़ार रुपये जमा करने पड़ते हैं। यदि आपको चुनाव लड़ना है तो आपके पास 50 प्रस्तावक तथा 50 अनुमोदक होने चाहिए तथा पंद्रह हज़ार रुपये की राशि होनी चाहिए जो आपको जमा करनी होगी जमानत राशि के तौर पर। जमानत राशि जब्त कब होगी? यदि आपको वैध पड़े मतों का एक बटे छः प्राप्त नहीं होगा तो आपकी जमानत राशि जब्त हो जाएगी। जमानत राशि जब्त होने का मतलब यह होता है कि अगर आपने मान लिया 110 लोगों ने वोटिंग की और उसमें से आपका 10 वोट अवैध घोषित हो गया तो वैध पड़े मतों की संख्या कितनी हो जाएगी? 100 हो जाएगी। अब जो 100 वोट ये पड़े हैं इनका एक बटे छः अगर आप प्राप्त नहीं कर पाते हैं तो आपकी ये जमानत राशि जब्त हो जाएगी या आपको वापस नहीं मिलेगी। यदि आप प्राप्त कर लेते हैं तो आप मतदान भले ही हार जाएं या चुनाव आप भले भले ही हार जाएं, लेकिन आपकी ये राशि वापस हो जाती है। आगे देखते हैं कि उन्नीस सौ सत्तानवे में से पूर्व प्रस्तावकों और अनुमोदकों की जो संख्या थी वह कितनी थी? दस दस थी और जमानत राशि कितनी थी? पच्चीस सौ रुपये थी। लेकिन उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद क्या हुआ? प्रस्तावक और अनुमोदक पचास पचास कर दिए गए तथा जमानत राशि पंद्रह हजार कर दी गई। यह किया इसलिए गया क्योंकि दस अनुमोदक और दस प्रस्तावक बहुत ही आसानी से मिल जाते थे और पच्चीस सौ रुपये की राशि बहुत कम थी, तो कोई भी राष्ट्रपति के चुनाव में खड़ा हो जाता था, इसलिए इसको बढ़ाया गया। आगे देखते हैं शर्तें। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए, राष्ट्रपति बनने के लिए कुछ शर्तें होती हैं, वो अनुच्छेद उनसठ में दी गई हैं। वो शर्तें क्या हैं कि वह संसद के किसी भी सदन अथवा राज्य विधायिका का सदस्य नहीं होना चाहिए, और यदि ऐसा कोई भी व्यक्ति राष्ट्रपति निर्वाचित होता है तो पद ग्रहण से पूर्व उस सदन से त्यागपत्र देना पड़ता है। वह किसी लाभ के पद को धारण नहीं कर सकता है। अगर उसके वेतन की बात करें तो 2008 में उसका वेतन था पचास हज़ार, फिर उसे 2008 से बढ़ाकर मतलब 8 में बढ़ा दिया गया, वो कर दिया गया डेढ़ लाख रुपये, और 2018 में बढ़ाकर उसे पाँच लाख रुपये कर दिया गया है। अब इसके निर्वाचन की बात करें तो जो इसके निर्वाचन का प्रावधान है वो अनुच्छेद चौवन में किया गया है। क्या कहा गया है कि राष्ट्रपति का जो निर्वाचन होगा वह अप्रत्यक्ष रूप से होगा। अप्रत्यक्ष का मतलब ये होता है कि सीधे जनता द्वारा न चुना जाना, जनता के द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के द्वारा चुना जाना। जैसे कि राष्ट्रपति का जब चुनाव होता है तो हम लोग वोटिंग नहीं करते हैं, हमारे द्वारा जो चुने गए प्रतिनिधि हैं, सांसद या विधायक, वो लोग वोटिंग करते हैं। इसे बोलते हैं अप्रत्यक्ष रूप से। इसके निर्वाचक मंडल में अगर बात करें तो पहला होता है संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, केंद्र शासित प्रदेशों दिल्ली व पुदुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। यहाँ पे जो दिल्ली और पुदुचेरी के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को मतदान देने का अधिकार दिया गया, वह सत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा दिया गया। इस संविधान संशोधन से पहले ये लोग भाग नहीं लेते थे। इस संविधान संशोधन के बाद इन लोगों ने भाग लेना शुरू किया। साथ ही साथ यहाँ पे एक वर्ड निर्वाचित सदस्य पे फोकस करते हैं। इसका मतलब ये होता है कि संसद में जो भी सदस्य चुन के आए हैं वही लोग वोटिंग के लिए जाएंगे या वोटिंग करेंगे। यहाँ पे जो राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा में दो कैंडिडेट जो मनोनीत किए जाते हैं और राज्यसभा में बारह लोग जो मनोनीत किए जाते हैं, वो उसके लिए ये लोग चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। अब आपको यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बताना होगा कि राष्ट्रपति जो लोकसभा में दो कैंडिडेट मनोनीत करता है उसके लिए आर्टिकल कौन सा है, और जो राज्यसभा में बारह कैंडिडेट मनोनीत करता है उसके लिए आर्टिकल कौन सा है। इसके लिए मैंने पिछले वीडियो में बताया था, तो आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। आगे देखते हैं, एक विधायक का जो मतमूल्य होता है वो राज्य की कुल जनसंख्या बटे राज्य विधानसभा के निर्वाचित कुल सदस्य गुणे एक बटे एक हजार होता है।
एक विधायक का मत मूल्य। एक संसद सदस्य के मत मूल्य की अगर बात करें तो सभी राज्यों के विधायकों का मत मूल्य बटे संसद के निर्वाचित सदस्यों का कुल संख्या। विजयी होने के लिए क्या करना पड़ता है? उसको 50 प्लस वन प्रतिशत मत प्राप्त करने पड़ते हैं। कुल वैध मत बटे दो प्लस एक प्राप्त करना पड़ता है। इसके निर्वाचन प्रणाली की जो पद्धति है या निर्वाचन प्रणाली के में जो बात की गई वो अनुच्छेद 55 में बात की गई है। उस पद्धति का जो नाम है वो देखते हैं, आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा। इसके बारे में एक नोट पढ़ते हैं कि इस पद्धति का विकास ब्रिटिश विद्वान हैमर ने किया तथा डेनमार्क में एंड्रे के प्रयासों से लागू की गई, इसलिए इसे एंड्रे सिस्टम भी कहा जाता है। यह पद्धति सर्वप्रथम कहाँ लागू की गई थी? डेनमार्क में लागू की गई। किसके प्रयासों से? एंड्रे के प्रयासों से, इसलिए इसे एंड्रे सिस्टम भी कहते हैं। इसका विकास किसने किया था? ब्रिटिश विद्वान हैमर ने किया था। इस प्रणाली को हम वरीयता प्रणाली भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें वरीयता के आधार पर मत दिया जाता है। एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे मान लिया तीन लोग खड़े हुए हैं चुनाव में, वन, टू और थ्री। अब मैं वोटिंग करने जाता हूँ या आप वोटिंग करने जाते हैं तो आप इसमें से किसी एक भी बंदे को वोट नहीं देंगे, आपको तीनों को वोट करना है वरीयता के आधार पर। जैसे मैं गया तो मैंने इसको पहली वरीयता दे दी, इसको दूसरी दे दी और इसको तीसरी दे दी। और कोई कैंडिडेट गया, उसने इसको पहली दे दी, इसको तीसरी दे दी, इसको दूसरी दे दी। तीसरा कैंडिडेट गया, उसने इसको पहली दे दिया, इसको तीसरी दे दिया और इसको दूसरी दे दिया। इस प्रक्रिया के अनुसार चुनाव होता है। इसे बोलते हैं आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा। इसमें और देखते हैं कि राष्ट्रपति का जो चुनाव संबंधी विवाद होते हैं वह कौन सुलझाता है? उच्चतम न्यायालय सुलझाता है, उसी का फैसला अंतिम माना जाता है। आगे देखते हैं अनुच्छेद छप्पन में प्रावधान किया गया इसकी पदावधि और पद रिक्तता, रिक्तता का। इसका जो कार्यकाल होता है वो पद ग्रहण तिथि से पाँच साल का होता है। साथ ही साथ कार्यकाल पूर्ण होने के बाद भी वह पद पर बना रह सकता है, क्योंकि यह एक सर्वोच्च पद होता है, यह कभी भी खाली नहीं हो सकता है। अगर किसी कारणोंवश राष्ट्रपति का चुनाव नहीं कराया जा सका है तो वह अपने पद पर बना रहेगा। अगर पद रिक्तता की बात करें तो त्याग पत्र के द्वारा वह अपने पद को छोड़ सकता है और वह त्याग पत्र किसे देगा? उपराष्ट्रपति को देगा। अगर उसकी अकस्मात मृत्यु हो जाए तो उसका पद रिक्त हो जाएगा। यदि उसका चुनाव अवैध घोषित कर दिया जाए तो उसका पद रिक्त हो जाएगा। उसका पद रिक्त होने पर उसके पद का उपराष्ट्रपति ग्रहण करेगा और उपराष्ट्रपति के नहीं होने पर सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश पद ग्रहण करता है। महाभियोग की प्रक्रिया को लगाकर भी इसको इसके पद से हटाया जा सकता है और इस महाभियोग की प्रक्रिया का प्रावधान अनुच्छेद इकसठ में किया गया है। महाभियोग की प्रक्रिया को हम अगले वीडियो में डिटेल में जानेंगे।
आगे देखते हैं पुनर्निर्वाचन। अनुच्छेद अट्ठावन में इसके पुनर्निर्वाचन का प्रावधान किया गया है, जिसमें यह कहा गया है कि जब तक राष्ट्रपति का उत्तराधिकारी न चुन लिया जाए तब तक राष्ट्रपति अपना कार्यकाल समाप्त होने के उपरांत भी पद पर बना रह सकता है। और देखते हैं कि कोई भी व्यक्ति भारत में कितनी बार भी राष्ट्रपति बन सकता है, जबकि अगर हम अमेरिका से कंपैरिजन करेंगे तो यहाँ एक व्यक्ति केवल दो बार प्रधानमंत्री बन सकता है और उसका जो कार्यकाल होता है वो कितना होता है, चार वर्ष का होता है। लेकिन भारत में कोई भी व्यक्ति कितनी बार भी प्रधानमंत्री सॉरी राष्ट्रपति बन सकता है। आगे देखते हैं शपथ की इसकी बात करें तो अनुच्छेद साठ में इसकी शपथ का प्रावधान किया गया है। इसको शपथ दिलाता कौन है? सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश इसको शपथ दिलाता है। अगले वीडियो में हम इसकी शक्तियों, महाभियोग की प्रक्रिया के बारे में बात करेंगे, जो कि बहुत जल्दी ही हमारे चैनल पे वीडियो इसका आ जाएगा। साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को फॉलो करें। साथ और ऐसे ही और वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। धन्यवाद।